शरब अवतार भगवान शिव का अध्भुत रूप हिंदु धर्म में भगवान शिव को शुरुजन और विनाश दोनुं का प्रतीक माना जाता है उनके विविन अवतार और रूप समय समय पर प्रकट होते रहे हैं जिनका उद्देश्य केवल अधर्म का नाश और संसार में संतुलन स्ताफिक करना रहा है भगवान शिव का एक अत्यंत रहस्यमय और अद्भुत अवतार है शरब अवतार यहाँ अवतार तब प्रकट हुआ जब भगवान विश्टू ने नरसिहार भूप में हिरन्यकश्यव का वद किया लेकिन उनका उग्र रूप शांत नहीं हो पाया शरब अवतार की कता शिव और विश्णू के संबंध और प्रमांडिय संतुलन को दर्शाती है एरन्यकश्यव के वद के बाद वगवान दर्शिया का रूप अत्यंत उग्र हो गया था वह अधरम का नाश करके भी शक्र नहीं हो पा रहे थी उनके इस उग्र रूप से देवता और रुशी सभी भैबी हो गये विश्ण का या स्वरू इतना प्रचन्द था के प्रमांड का संतुलन बिगड़ने लगा तब देवताओं ने भगवान शिव की शरन लिए भगवान शिव ने इस संकट को समाप्त करने के लिए अपना शरब अवतार लिया शरब का रूप अत्यंत अनोखा और भयंकरता वा आदा सियं और आदा पक्षिता उसके पंक गरूर की धरते और उसका रूप उग्रता और शान्ति का संयोजन्ता शरब अवतार का उद्देश्य भगवान शिव के नर्स्यार रूप को शान्त करना और प्रमाण में संतुलन बहाल करना था शरब अवतार में भगवान नर्स्यार को चुनोपी दी और उनके उग्र रूप को नियंत्रिक दी यह संगर्ष एक महतपूर्णा प्रतीक था शिव और विश्णू दोनों ही ब्रमाण की दो आवशक शक्तिया है जो श्रुजन और नाश का प्रतिनी दिप्तुव करती है भगवान शिव ने शरब रूप में भगवान विश्णू के उग्र स्वरूप को शान्त किया और उनके दर्सयार आवतार का अंत किया इस प्रकार भगवान शिव ने ब्रमाण में फिर से संतुनन स्तापित किया शरब आवतार का महत्व केवल एक पौरानिक कथा तक सीमित नहीं है बलकि यह घरे आध्यात्मिक और सांसकूतिक संदेश भी देता है भगवान शिव का यह अवतार दिखाता है कि हर उग्रता चाहे वह कितनी भी शक्तिशाली क्यों ना हो उसे अंताव शान्त होना ही होता है शरब रूप इस बात का प्रतीक है कि शक्ति का उप्योग केवल दनाश के लिए नहीं बलकि संतुलन बनाए रखने के लिए भी किया जाना चाहिए भारत में कई ऐसे मंदिर है जहाँ शरब आवतार की दूजा की जाती है विशेश रूप से दक्षिन भारत के मंदिरों में इस आवतार को विशेश रूप से मान्यता दी जाती है यह माना जाता है की शरब आवतार की पूजा से भय और संकट दूर होते हैं और जीवन में शान्ती और संतुलन आता है भगवान शिव के इस अदिवित्य रूप की पूजा उनके भक्तों के लिए विशेश मात्वर रखती है क्योंकि यह हमें उगरता और शात्व स्वभाव के बीच संतुलन बनाए रखने की शिक्षा देती है भगवान शिव का शरब अवतार हिंदु धर्म की उन अदिवित्य कथाओं में से एक है जो केवल देवताओं के शक्तियों का प्रदर्शन नहीं बलकि संतुलन और समय की महत्वपूर्न शिक्षाए देती है यह अवतार हमें यह भी बताता है कि भगवान विश्णु और भगवान शिव के बीच का संवन्द केवल संगर्श का नहीं बलकि ब्रह्मान के संतुलन का प्रदीक है शरब अवतार की यह कता आज भी हमें जीवन में संतुलन और शांती बनाए रखने की प्रेरा देती है